हाय फ्रेंड्स, ठंडी पड़ते ही बाज़ार में आ गया है तरह तरह का सब्ज़ी। जी हाँ, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ टमाटर, बीट और गाजर से बनने वाली यम्मी सा टेस्टी टेस्टी Soup Recipe, जो कि बहुत हेल्दी भी है। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस Healthy Soup को बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ एक गाजर, जिसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ इस तरह से, और ली हूँ बीट। यहाँ पे आधा बीट का टुकड़ा ली हूँ, जिसका छिलका निकाल के छोटे-छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ, और ली हूँ एक बड़ा साइज का टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन, एक हरी मिर्च और फ्रेश धनिए के पत्ते। तो चलिए अब है इसे बनाने की बारी। तो यहाँ पे एक कढ़ाई को ले ली हूँ, जिसे हम गरम करके इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटे चम्मच घी। घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए तब हम लोग ऐड कर देंगे 10-15 ब्लैक पेपर और ऐड कर देंगे एक तेज़पत्ता। तेज़पत्ता को मैं यहाँ पे तोड़ के ऐड की हूँ। अब हम एक एक करके सारे वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले प्याज ऐड कर देंगे, उसके बाद कटा हुआ गाजर और बीट। अब इसे थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। इस समय गैस का फ्लेम मीडियम में रख के और इसे थोड़ा सा सौटे कर ले। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अदरक, लहसुन और एक हरी मिर्च। अदरक और लहसुन को मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्रश कर ली हूँ, इससे इस सूप का फ्लेवर और भी बढ़िया आता है। तो चलिए लगातार कुछ मिनट हम गैस का फ्लेम मीडियम में रख के इसे हम चला लेंगे। उसके बाद थोड़ी देर इसे चला के हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। तो यहाँ पे मैं एक बड़ा साइज का टमाटर ली हूँ, जिसे टुकड़ों में काट ली हूँ। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और बस चलिए अब इसे हल्का सा हम कुछ मिनट फ्राई कर लेते हैं। इसे हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए तब तक इसे फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो मैं यहाँ पे 4 कप पानी ऐड कर रही हूँ। अब इसे कवर करके हम पकने के लिए छोड़ देंगे, लेकिन उससे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे धनिए के पत्ते। यहाँ पे ज़्यादातर हम डंटी ही ली हूँ क्योंकि इससे फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा आता है। अब कवर कर देंगे और इसे जब तक कि ना ये सब सब्जी बॉयल हो जाए तब तक हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी एकदम आधा हो चुका है और हमारा जो सब्जी है वो भी बॉयल हो गया है। तो गैस ऑफ करके हम सब्जी को एक जगह में निकाल लिए हैं और तेज़पत्ता को हम अलग करके निकाल लेंगे और उसके बाद एक मिक्सी जार में ये सारे सब्जी ऐड कर देंगे और इसका एक बहुत ही स्मूथ सा प्यूरी रेडी कर लेंगे।
तो इसमें हम थोड़ा सा पानी भी ऐड किए हैं इसे प्यूरी बनाने के लिए। तो चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो अब फिर से हम एक कढ़ाई ले लेंगे और उसमें ऐड कर देंगे ये टमाटर, गाजर और बीट का प्यूरी। और जिस जार में हम प्यूरी रेडी किए थे उसी में हाफ़ कप पानी लेके इसमें ऐड कर देंगे। और लास्ट में ऐड करेंगे ये जो वेजिटेबल बॉयल करने का स्टॉक है वो इसमें छान के एक स्ट्रेनर की मदद से हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इस समय गैस ऑन करेंगे और हाई फ्लेम में इसे हम पका लेंगे। तो उससे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटे चम्मच काला नमक, साथ में एक चम्मच ब्लैक पेपर और प्लेन नमक भी थोड़ा सा हम इसमें ऐड कर रहे हैं। इसमें थोड़ा सा नमक कम हुआ है इसलिए। तो अब थोड़ा सा हम इसे मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम हाई में रख के इसे पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। हम सभी को पता है कि सूप हमारे हेल्थ के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है, तो आप लोग इस सूप को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें। आशा करती हूँ पसंद आएगा। और इससे पहले भी Chicken Soup Recipe आप सबके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आप लोग उसे बहुत पसंद किए हैं और लेकिन जो सूप को मिस कर गए हैं उसके लिए रेसिपी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर देंगे, आप इस वीडियो के एंड में उसे चेक कर सकते हैं। आशा करती हूँ पसंद आएगा। तो लीजिए आप सबसे बात करते करते टमाटर, गाजर और बीट की यम्मी यम्मी सूप बनके रेडी टू सर्व। और फ्रेंड, इसे सर्व करने के समय मैं एक ब्रेड में बटर लगा के इसे हल्का सा सेक ली हूँ। उसके बाद इसे इस तरह से टुकड़ों में काट के इसके ऊपर ऐड कर दी हूँ और फिर इसे इस तरह से सर्व की हूँ। तो आप लोग भी इस तरह से एक बार इस सूप को बना के ज़रूर ट्राई करें। आशा करती हूँ पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you.